We were discussing about the eye signs from the Graves disease और the toxic goitre और उसमें हमने देखा था कि uh, दो हमने साइंस देखे थे। एक था लिड ट्रैक्शन और रिट्रैक्शन <clears throat> और एक था लिड लैग ठीक है? अब जो लिड रिट्रैक्शन था उसमें मैंने आपको बताया था कि उसको हम कहते हैं डलरिम्पल साइन। डलरिम्पल साइन ये होता है कि पेशेंट को आपने जस्ट देखना होता है उसकी आंखों को जब वो सीधा देख रहा होता है <clears throat> और आपने देखना होता है कि उसका जो सुपीरियर लिड है वो कैसा है, ठीक है। तो पेशेंट बिल्कुल सीधा देख रहा होता है <clears throat> on looking straight forward rim of sclera जो है वो आपको कॉर्निया के गिर्द नज़र आता है। This is known as Dalrymple sign, ठीक है। जबकि इसके ऑपोजिट एक चीज़ थी लिड लैग, उसमें हम क्या करते थे, हम पेशेंट को कमांड देते थे कि आपने नीचे देखना है। तो जब नी, पेशेंट नीचे देखता था, ठीक है, जब पेशेंट नीचे देखता था तो उसका जो है लिड ऊपर वाला वो ऊपर ही रह जाता था, ठीक है। तो जो ऊपर का लिड ऊपर ही रह गया, मतलब नीचे देखने की वजह से उसको नीचे आना चाहिए था। This is known as lid lag और इस साइन को हम क्या कहते हैं, वॉन ग्राफेज साइन। तो डलरिम्पल में पेशेंट को कहना है बिल्कुल सीधा देखना है और वॉन ग्राफेज में अपने पेशेंट को कहना है कि नीचे देखना है, ठीक हो गया। इसके अलावा जो नेक्स्ट साइन होता है that is Stellwag sign. Stellwag sign क्या होता है कि पेशेंट की जो एक नॉर्मल ब्लिंकिंग होती है वो नहीं होती, ठीक है। कि जैसे हमारी आंखें होती हैं, हम थोड़ी थोड़ी देर बाद आंखों को झपकते हैं, ब्लिंक करते हैं, दिस इज़ नॉर्मल. लेकिन इन पेशेंट्स में क्या होगा कि वो इनफ्रीक्वेंट ब्लिंकिंग करेंगे और स्टेयरिंग लुक होगी। तो इसमें जिसमें इनफ्रीक्वेंट ब्लिंकिंग होती है इसको कहते हैं स्टेलवैग साइन। इसके अलावा होता है जोफ्रॉइज साइन। जोफ्रॉइज साइन में क्या होता है, जब पेशेंट, हम पेशेंट को कहते हैं ऊपर देखें, ठीक है, छत की तरफ देखना है, छत की तरफ हेड नहीं ऊपर ले जाना, बस आंखें ऊपर करनी है। हम पेशेंट को हेड के ऊपर सपोर्ट देंगे और पेशेंट को कहेंगे छत की तरफ आंखें करें। वो ऊपर की तरफ हम जब करते हैं नॉर्मल पेशेंट्स के अंदर फॉरहेड पे होती है रिंकलिंग, लेकिन इन पेशेंट्स में जब हम पेशेंट्स के सर के ऊपर सपोर्ट देंगे और कहेंगे ऊपर देखें छत की तरफ, आंखें ऊपर करें, तो जब ऊपर करेंगे तो उनकी जो रिंकलिंग होगी फॉरहेड में वो नहीं होगी, ठीक है। तो lack of wrinkling of forehead when the patients look upward, patient look upward, तो दिस इज़ नाउन एज, जिसमें रिंकलिंग नहीं होती, this is known as Joffroy's sign.
फिर हम पेशेंट्स को कन्वर्जेंस का जब ऑफ़र करेंगे कमांड देंगे सॉरी हम पेशेंट को कहेंगे कि जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल करीब करके हम एक पेंसिल फॉर एग्ज़ाम्पल रख सकते हैं, पेन रख सकते हैं बिल्कुल उसकी नाक के आगे, ठीक है, उसको कहेंगे कि इसकी तरफ आपने देखना है, तो कन्वर्जेंस नहीं होगी। क्यों? मीडियल रेक्टस मसल जो है वो काम नहीं कर रहा होगा, तो lack of convergence और looking to the near object due to damage to medial rectus, weakness of medial rectus muscle, तो उसको हम कहते हैं Moebius sign. M for Mobium, Moebius, M for the medial rectus muscle खराब, ठीक है। सो क्या क्या आपने साइंस देखे हैं, याद आ रहे हैं? सबसे पहले हमने डलरिम्पल्स देखा था, फिर वॉन ग्राफीज देखा था, फिर हमने जोफ्राइस देखा था जिसमें रिंकलिंग नहीं हो रही थी, स्टालवैक देखा था जिसमें इनफ्रीक्वेंट ब्लिंकिंग हो रही थी और पेशेंट जो है वो कन्वर्जेंस नहीं कर सकता, तो this is known as Moebius sign. फिर होता है नेफ्सिगर साइन। नेफ्सिगर साइन में हम पेशेंट के पीछे खड़े हो जाते हैं और हम पेशेंट को कहते हैं सामने देखना है आपने बिल्कुल, और हम इधर से ऊपर से जो है इसके पेशेंट्स की पेशेंट की आंखों की तरफ ऊपर से देखेंगे तो हमें आंखें जो है उसकी बाहर निकली हुई नज़र आएंगी। तो वो क्यों होंगी? एक्सॉफ्थेल्मोस की वजह से। तो this is known as Naffziger sign, ठीक है। अब हम इसको बुक से देखते हैं। So what is Stellwag sign? There is infrequent or incomplete blinking of eyes. Blinking जैसे आंखें हमारी पूरी बंद हो जाती हैं ब्लिंकिंग के वक्त, इनकी नहीं हो सकती क्योंकि आंखें बाहर हैं। फिर एक्सॉफ्थेल्मोस, एक्सॉफ्थेल्मोस क्यों होगा? क्योंकि रेट्रो ऑर्बिटल सेल्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा हो गए हैं, तो दोनों आईलो आईलेट्स जो होंगी वो अपने सेंटर से आगे आ जाएंगी, जिसकी वजह से हमें वाइट स्क्लेरा जो है वो या तो आयरिस के नीचे नज़र आएगा या पूरे आयरिस के गिर्द नज़र आ रहा होगा, ठीक है। अब हमने डिग्री चेक करनी है कि एक्सॉफ्थेल्मोस की कितनी है, तो उसके लिए हमारे दो साइंस होते हैं, नेफ्सिगर साइन और जोफ्राइस साइन, जो हमने पिक्चर के फॉर्म में देखे हैं। अब नेफ्सिगर यहाँ पे आपको वो डेमोन्स्ट्रेट करके बताएंगे कि हमने पेशेंट के पीछे खड़े हो जाना है और उसका जो हेड है उसको स्लाइटली पीछे की तरफ मोड़ लेना है ताकि हम उसकी आइज़ को क्लियरली देख सकें। फिर हमने उसके सुप्रा ऑर्बिटल मतलब आँख के ऊपर वाले रीजन को देखना है। तो वैसे जब आप इस तरह करते हो तो आपको आई बॉल जो है वो नज़र नहीं आता, लेकिन अगर एक्सॉफ्थेल्मोस होगा तो आप उसके आई बॉल को देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद जो है जोफ्रॉइज साइन आता है। जोफ्रॉइज में हम पेशेंट को क्या दे कहते हैं, हम उसके फिक्स करते हैं खुद के हेड के, उसके ऊपर सर हाथ रखते हैं।
फिक्स करने के बाद हम पेशेंट को कहेंगे ऊपर छत की तरफ देखें आप। नॉर्मली रिंकलिंग होनी चाहिए, लेकिन अगर रिंकलिंग नहीं होती इसका मतलब पॉजिटिव जॉफ्रॉइस साइन है। क्यों होता है ये? क्योंकि forward bulge of the eyeball हो जाता है, तो पेशेंट जो है वो patient can see at the roof without any effort. तो हमें वैसे एफर्ट करनी पड़ती है ऊपर देखने के लिए, रिंकलिंग करनी पड़ती है, लेकिन इन पेशेंट्स में नहीं होगी, ठीक है। उसके बाद मोबियस साइन मतलब inability to converge the eyeball. क्यों होगा? क्योंकि lack of availability of the space in the orbit for movement. तो हम इसको कैसे डेमोन्स्ट्रेट करेंगे? अपनी फिंगर जो है वो आर्म डिस्टेंस पे रखेंगे पेशेंट से। पेशेंट आपका ये है, आपने आर्म डिस्टेंस पे अपनी फिंगर रखनी है, ठीक है, और आहिस्ता आहिस्ता फिंगर को उसकी नोज़ के पास लेके आना है और पेशेंट को कहना है कि मेरी फिंगर की तरफ आपने देखते जाना है। जैसे आप उसकी नोज़ के पास लाएंगे, नॉर्मल पर्सन कन्वर्ज करेगा फिंगर्स को देखने के लिए, अपनी दोनों आंखें अंदर की तरफ करेगा, लेकिन ये पेशेंट्स नहीं कर सकते तो क्योंकि उनका मीडियल रेक्टस वीक है। तो this is positive Moebius sign. एक तो मीडियल रेक्टस जो है वो है, और दूसरा उनके पास इतनी स्पेस भी नहीं है, आई बॉल इतना ज़्यादा बाहर आया हुआ है कि वो मूव कर सकें। ऑफ्थेल्मोप्लेजिया की हमने बात की कि इसमें वीकनेस हो जाती है या मसल्स की पैरालिसिस हो जाती है which control the eye movement. तो ये हमारी ऑकुलर मसल्स जो होते हैं ये वीकेंड होते हैं because of retro orbital cellular infiltration in thyrotoxicosis. एक ये वजह होती है क्यों मसल्स वीक हो जाते हैं, ठीक है। और इनकी वजह से जो मोस्टली मसल्स इन्वॉल्व होते हैं वो होते हैं rectus, lateral rectus and inferior oblique. आपके एमसीक्यू में आ सकते हैं which muscles are more most affected, ठीक है। These are lateral rectus and the inferior oblique. जब इनकी पैरालिसिस हो जाएगी तो पेशेंट जो है वो नहीं कर सकता, ऊपर नहीं देख सकता और साइडवर्ड्स नहीं देख सकता। तो जिसमें मसल्स वीक और पैरालाइज हो जाते हैं इसको हम कहते हैं ऑफ्थेल्मोप्लेजिया, ठीक हो गया। उसके बाद प्री ऑर्बिटल प्री टीबियल मिक्सेडीमा। इसमें क्या होता है कि जो प्री टीबियल मतलब टीबिया की जो स्किन होती है या डॉर्सम ऑफ the foot की जो स्किन होती है वो थिकन हो जाती है। क्यों? वही एंटीबॉडीज़ जो थायराइड रिसेप्टर्स के अगेंस्ट बनी हुई थी वही आके यहाँ पे जो है काम करती हैं और उसकी वजह से ये स्किन का ये हालत हो जाती है, डर्मोपैथी हो जाती है, ठीक है। तो ये इसको कहते हैं प्री टीबियल मिक्सेडीमा।
ठीक हो गया। उसके बाद थायराइड ब्रूई होती है। It is a late sign of Graves disease जो कि आपको मोस्टली मिलती है थायराइड के ऊपर जब आप ऑस्कल्टेट करते हो, स्टेथोस्कोप रखते हो तो आपको सुनने को मिलती है। लेकिन ये क्यों होती है? क्योंकि वैस्कुलरिटी ऑफ the gland जो है वो हाइपरथायरॉयडिज्म में ज़्यादा हो जाती है, वेसल ज़्यादा हो जाती हैं ताकि हार्मोन ज़्यादा बना सकें, तो ये आपको मिलती है थायराइड ब्रूई। उसके बाद कार्डियक साइंस क्या होंगे? ये ज़्यादातर मैंने आपको बताया कि सेकेंडरी थायरोटॉक्सिकोसिस में होता है, जो कि ओल्ड एज के लोग होते हैं, वो आपके पास आते हैं किसके साथ? Sinus tachycardia, multiple extrasystoles, paroxysmal atrial tachycardia और पैरोक्सिज्मल एट्रियल फिब्रिलेशन। तो एक एट्रियल टेकीकार्डिया है, एक एट्रियल फिब्रिलेशन है। इंपॉर्टेंट यूक्यू है आपका कि what are the cardiac signs, कौन कौन सी चीज़ें हो सकती हैं। टेकीकार्डिया हो सकता है, फिब्रिलेशन हो सकती है, एक्स्ट्रा सिस्टलीज हो सकती हैं और साइनस टेकीकार्डिया हो सकता है। ठीक है। मायोपैथी क्या होता है कि प्रॉक्सिमल मसल्स जो होते हैं वो वीक हो जाते हैं, उसको कहते हैं मायोपैथी। डायग्नोसिस हम कैसे करेंगे? ऑब्वियसली थायरो हाइपरथायरॉयडिज्म है तो टी थ्री टी फोर ज़्यादा होंगे, टी एस एच कम मिलेगा। और थायराइड स्कैन हम तब करेंगे जब हमें कोई नोड्यूल मिलता है, तो हम उसको नोड्यूल को देखने के लिए थायराइड स्कैन करते हैं। अदरवाइज़ बाकी हम जो है वो चीज़ें जो हम इन्वेस्टिगेशंस कॉमन है वो परफॉर्म कर लेते होते हैं और जो है ईसीजी कर लेते हैं कार्डियक साइंस के लिए और एफनेक कर लेते हैं। ट्रीटमेंट क्या होगा? क्योंकि हाइपरथायरॉयडिज्म है तो हमने उसको कंट्रोल करना है, तो we will use anti thyroid drugs, ठीक है, या फिर रेडियो एब्लेशन या फिर सर्जरी। तो कॉज पे डिपेंड करता है, एज पे, साइज़ पे, रिस्पॉन्स टू थेरेपी पे डिपेंड करता है हमारा ट्रीटमेंट। लेकिन एंटी थायराइड ड्रग्स में आपको कौन कौन सी याद है? प्रोपाइल थायोरेसिल और कार्बिमाजोल याद है, methimazole, carbimazole, propyl thiouracil, anti thyroid drugs. तो एंटी थायराइड ड्रग्स जो हम मोस्टली यूज़ करते हैं वो होती हैं प्रोपाइल थायोरेसिल और कार्बिमाजोल। ये कैसे काम करेंगी? वो जो हमारी थी ना आयोडीन जाके बाइंड करती थी टायरोसिन के साथ, उसको बाइंड ही नहीं होने देती, और वो जो उसकी ऑक्सीडेशन होनी होती थी ना आयोडाइड की आयोडीन में विद पारोक्सीडेज एंजाइम, वो भी नहीं होने देंगे। तो अल्टीमेटली टी थ्री टी फोर नहीं बनेंगे, हाइपरथायरॉयडिज्म नहीं होगी, तो थायरोटॉक्सिकोसिस नहीं होगी। कितनी अच्छी ड्रग्स हैं। इसके अलावा हमारा एक काम था कार्डियोवास्कुलर इफ़ेक्ट्स, सिंपैथेटिक एक्टिविटी ज़्यादा हुई हुई थी तो उसको ब्लॉक करने के लिए क्या करेंगे? हार्ट रेट को कम करने के लिए बीटा ब्लॉकर्स। तो एंटी थायराइड ड्रग्स के साथ साथ आप बीटा ब्लॉकर्स यूज़ करते हो विच इंक्लूड द प्रोपेनोलोल. अब मेडिकल मैनेजमेंट का क्या फ़ायदा होता है? यही कि हमें सर्जरी नहीं करनी पड़ेगी और रेडियो एक्टिव आयोडीन नहीं यूज़ करनी पड़ेगी। डिसएडवांटेजेस क्या होते हैं कि ट्रीटमेंट हमारा हमें काफ़ी लंबा करना पड़ सकता है, छः महीने से लेके चौबीस महीने, मतलब दो साल तक ट्रीटमेंट चलेगा, ठीक है।
और फिर भी फेलियर हो जाएगा। इसके अलावा you know that कि इनके साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं मेडिसिन के, लाइक एग्रेनुलोसाइटोसिस, तो पेशेंट की सीबीसी मॉनिटरिंग करनी चाहिए बिल्कुल। ए प्लास्टिक एनीमिया कर सकते हैं ये ड्रग्स, तो पेशेंट का बोन मैरो फेलियर की तरफ जा सकता है, फिर उनके सेल्स ही नहीं होंगे तो एनीमिया, थ्रोम्बोसाइटोपिनिया, इस तरह की चीज़ें होना शुरू हो जाएंगी उसको। तो हमें सीबीसी जो है वो मॉनिटर करते रहना चाहिए। इसके अलावा जो है ओरोफेरेंजियल बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है। तो ये सब मरीज़ को नुकसान भी है मेडिसिन्स के, एक तो इतनी लंबी मेडिसिन, ऊपर से साइड इफ़ेक्ट्स, और मरीज़ों का तो वैसे ही वो इतना लंबा मेडिसिन कोर्स चलेगा तो उनके तो वैसे ही वो कंप्लाइंस नहीं शो करेंगे, छोड़ देंगे दवाइयाँ दरमियान में। तो डोजेज़ वो बताते हैं, कार्बिमाजोल जो होती है वो हम पहले सात से दस दिन देते हैं, जब पेशेंट यूथायरॉयड हो जाता है फिर हम डोज़ को जो है वो six to twenty four hours पहले हम जो है सात से दस दिन के लिए, फिर उसको मेंटेन करके आधा करके पहले टेन एम जी की थी, जब पेशेंट यूथायरॉयड हो जाएगा, उसका हाइपरथायरॉयडिज्म जो है वो यूथायरॉयड स्टेट में जाएगा तो टेन एम जी की जो हम दे रहे थे गोली अब पाँच एम जी की कर देंगे, और फिर जो है हम उसको पहले दस दिन दस एम जी की दे के फिर हम उसको पाँच एम जी की देंगे दो साल जो बाकी उसके पूरे करने हैं, ठीक है। ब्लॉक एंड रिप्लेसमेंट थेरेपी, इसमें हम क्या करते हैं, कार्बिमाजोल जो है उसकी बहुत हाई डोज देते हैं, जिससे क्या होता है एकदम से जो है टी थ्री टी फोर जो है वो सप्रेस हो जाता है, तो इसको इसकी वजह से आइट्रोजेनिक हाइपोथायरॉयडिज्म हो जाता है, मतलब कि हमने खुद हाइपोथायरॉयडिज्म कॉज करवा दिया पेशेंट को। तो इसको अवॉइड करने के लिए हम मेंटेनेंस डोज साथ में दे देते हैं पेशेंट को थायरॉक्सिन की, ताकि हाइपोथायरॉयडिज्म ना हो, daily hundred to one fifty micrograms. इसको कहते हैं ब्लॉक एंड रिप्लेसमेंट थेरेपी, कि हमने उसके इफ़ेक्ट को थोड़ा सा ब्लॉक करके रिप्लेस कर दिया कि हम थायरॉक्सिन भी दे रहे हैं और कार्बिमाजोल भी दे रहे हैं, ठीक है। फिर आता है सर्जरी। सर्जरी हम क्यों करेंगे जब मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट शुरू हो गए हैं, पेशेंट कह रहा है मैंने नहीं कंप्लाइंस नहीं शो करनी, मैंने नहीं खानी दवाइयाँ दो साल, ठीक है, और मेरी सर्जरी करो, मैंने नहीं, पेशेंट की अपनी मर्ज़ी है। इसके अलावा जो है टॉक्सिक नोड्यूलर गोइटर है, तो उस केस में हम सर्जरी जो है वो करते हैं। अब एडवांटेज क्या है, क्योर रैपिड, जल्दी पेशेंट फ़ायदा जो है फ़ारिग होके गया, और आसानी मतलब क्योर रेट भी बहुत अच्छा है, पेशेंट को मतलब बहुत अच्छे से वो क्योर होगा इससे, क्योंकि उसका हम थायराइड ग्लैंड ही रिमूव कर देंगे जिसने थायरोटॉक्सिकोसिस करवाना था, थायराइड बनाना था। डिसएडवांटेजेस क्या होंगे कि हमने पेशेंट का थायराइड ग्लैंड रिमूव कर दिया, तो उस दौरान थायराइड सर्जरी करते हुए हमने कोई नर्व इंजरी कर दी है, ये वैसे हमारे अपने नुकसान है, लेकिन हमारा अपना मतलब गलती है। इसके अलावा थायराइड ग्लैंड के पीछे पड़े हुए थे पैराथायराइड ग्लैंड्स, हमने उनको रिमूव कर दिया तो पेशेंट हाइपोपैराथायराइडिज्म में चला गया।
या फिर थायरोटॉक्सिकोसिस जो है वो रिकरेंस हो सकती है। ये तब भी होगी जब हमने आधा थायराइड रिमूव किया था, जो मैंने आपको पहले बताया था। एट ग्राम्स हम दोनों साइड्स पे दोनों लोब्स का रहने देते हैं तो रिकरेंट के चांसेस हो जाते हैं। अब हमने करनी है पेशेंट की सर्जरी। तो सर्जरी करने से पहले जब भी हमने थायराइड ग्लैंड को रिमूव करना होता है, उससे पहले हमने पेशेंट को you thyroid state में लेके जाना होता है। मतलब उसको बिल्कुल हाइपर में भी नहीं होना चाहिए, हाइपो में भी नहीं होना चाहिए, नॉर्मल स्टेट में होना चाहिए, फिर हम सर्जरी करेंगे। ठीक है। और एक बात ये भी याद रखनी है कि जैसे ही हम सर्जरी करेंगे, थायराइड ग्लैंड को रिमूव करेंगे, तो अगर उसका कोई भी हिस्सा डैमेज हो गया तो उसमें जो स्टोर्ड टी थ्री टी फोर है वो बाहर आ जाएंगे और एकदम से थायरोटॉक्सिकोसिस की स्टेट जो है वो कर सकते हैं। ठीक है, इस वजह से हम पेशेंट को यूथायरॉयड करते हैं। ठीक है, तो हम पेशेंट को यूथायरॉयड करने के लिए क्या देंगे? Carbimazole. Drug of choice is carbimazole. इसकी डोज कितनी है? Thirty to forty M G. ठीक है, जब पेशेंट आठ से बारह हफ्ते बाद यूथायरॉयड होगा, फिर हम उसकी डोज जो है वो पहले जो इतनी थी अब वो हम 5 एम जी तक रिड्यूस कर देंगे। और जो लास्ट डोज है वो हम इवनिंग बिफोर सर्जरी देंगे कार्बिमाजोल की। इसके अलावा बीटा ब्लॉकर्स, बीटा ब्लॉकर्स जो है ये उनके सिंपैथेटिक एक्टिविटी थोड़ी सी कम कर देंगे। ठीक है, बीटा ब्लॉकर्स एक तो हार्ट के ऊपर भी थोड़ा सा करते हैं, दूसरा ये टी फोर जो है ना उसको टी थ्री में एक्टिव फॉर्म में नहीं कन्वर्ट होने देते ताकि उसका एक्शन भी कम हो। ठीक है, तो बीटा ब्लॉकर कौन सा है हमारा? Propranolol four forty M G thrice a day. तो समझ आई, प्री ऑप थायराइड सर्जरी करने से पहले हमने पेशेंट को you thyroid लेके आना है, जिसके लिए we use carbimazole thirty to forty M G, propranolol forty M G thrice a day. Carbimazole जो है उसको पहले हमने कितना देना था, फोर्टी एम जी तक, फिर उसको 5 एम जी तक लेके आना था और last dose evening do before surgery. Patient euthyroid state में आया, फिर हमने उसकी सर्जरी की। लेकिन एम सी क्यू के लिए है कि प्रेगनेंसी में कौन सी ड्रग प्रेफर करते हैं, प्रोपाइल थायोरासिल। ठीक है, क्यों? क्योंकि कार्बिमाजोल जो है वो प्लेसेंटा के थ्रू क्रॉस करेगा, बेबी में जाएगा और उसको हाइपोथायरॉयडिज्म कॉज करेगा बेबी के ऊपर। तो इस वजह से प्रेगनेंसी में P for pregnancy, P for propylthiouracil, always remember कि प्रेगनेंसी में जो है प्रोपाइल थायोरासिल करते हैं। अब हमने कहा कि मेडिकल ये है ट्रीटमेंट, सर्जिकल ये ट्रीटमेंट है, लेकिन हमने कौन सी टाइप ऑफ सर्जरी को प्रेफर करना है? We have different options. या तो हम पूरा का पूरा थायराइड ग्लैंड रिमूव कर दें, टोटल थायराइडेक्टमी कर दें, या हम उसका थोड़ा सा एट ग्राम दोनों साइड्स का रहने दें, सब टोटल थायराइडेक्टमी करें। तो हमने पेशेंट्स के अंदर कौन सी सर्जरी करनी है? ठीक है, तो उनका हमें पहले पता होना चाहिए ना कि इस सर्जरी के ये फ़ायदे हैं, ये नुकसान है, इस सर्जरी के ये फ़ायदे ये नुकसान है, फिर हम उसको डिसाइड करेंगे। तो सब टोटल थायराइडेक्टमी में नर्व को डैमेज करने के चांसेस कम है और इसके अलावा पैराथायरॉयड ग्लैंड भी वहीं पर रहेगा, तो पेशेंट को एक तो नर्व की इंजरी भी नहीं होगी, दूसरा हाइपोपैराथायरॉयडिज्म भी नहीं होगा। लेकिन पहले भी हमने बात की रिकरेंस जो है ना वो हो सकती है, क्योंकि हमने थायराइड ग्लैंड अंदर छोड़ दिया हुआ थोड़ा सा, वो दोबारा कर सकता है। लेकिन इसके ऑपोजिट टोटल थायराइडेक्टमी में हमें पता है नर्व के इंजर होने के भी चांसेस ज़्यादा हैं, पैराथायरॉयड डैमेज होने के भी चांसेस हैं, लेकिन वहाँ पर रिकरेंस के चांसेस नहीं हैं। तो इस वजह से हम ये करते हैं कि यंग पेशेंट्स के अंदर, ठीक है, यंग पेशेंट्स के अंदर हम टोटल थायराइडेक्टमी कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि यंग पेशेंट्स की तो अभी ज़िंदगी पड़ी हुई है और उनको रिकरेंस जो है वो होगी, ठीक है। तो हम सब सब टोटल करने के बजाय यंग पेशेंट में टोटल थायराइड रिमूव कर देते हैं, उनकी रिकरेंस हो जाएगी। लेकिन वो जो ऑलरेडी बूढ़े हो चुके हैं, जिनकी ज़िंदगी का पता ही नहीं है कि पता नहीं उन्होंने जीना भी है कि नहीं, ठीक है, उनकी ज़िंदगी गुजर गई हुई है, उनके अंदर हम क्या करेंगे, सब टोटल करेंगे, ठीक है। क्योंकि रिकरेंस को डेवलप होते हुए भी पंद्रह साल पड़े हुए हैं, पता नहीं अब तक वो रहे भी बचा बंदा कि नहीं। तो इस वजह से यंग पेशेंट्स के अंदर हम टोटल करते हैं, ठीक है, और ओल्ड पेशेंट के अंदर हम सब टोटल करते हैं, ठीक है। तो इससे पता चला हमने कौन सी सर्जरी करनी है किसके अंदर। अभी होता है कि जब हमने पेशेंट का थायराइड ग्लैंड रिमूव कर दिया तो आपको पता है जब हम थायराइड ग्लैंड को रिमूव कर देंगे तो पेशेंट के अंदर हाइपोथायरॉयडिज्म हो जाएगा, T three T four hormones नहीं बनेंगे। तो फिर हम क्या करेंगे उसके लिए पेशेंट को लाइफ लॉन्ग थायरोक्सिन पे लगाएंगे two hundred micrograms per day, ठीक है, ताकि हाइपोथायरॉयडिज्म ना हो। और दूसरा जब टी थ्री टी फोर जो है वो होगा बॉडी में तो वो टी एस एच का लेवल कम रखेगा, रिकरेंट थायरोटॉक्सिकोसिस नहीं होगी, ठीक है। और ये हमारी डोज है two hundred micrograms per day for the sub total thyroidectomy, और टोटल थायराइडेक्टमी में we have the one fifty micrograms per day, क्योंकि उसमें रिकरेंस ऑफ थायरोटॉक्सिकोसिस नहीं है। तो ये हमारी जो है सर्जरी हो गई। उसके बाद रेडियो एक्टिव आयोडीन, आपको पता है रेडियो आयोडीन क्या करती है, हमारे थायराइड सेल्स को डिस्ट्रॉय कर देगी।
रेडियो एक्टिव आयोडीन हम ओरली देते हैं तो वो क्या करता है, फॉलिकल्स में चला जाता है और फॉलिकल्स में क्या हो जाता है, बीटा और गैमा रेज जो है वो रेडियो एक्टिव आयोडीन, ये हमने रेडियो एक्टिव आयोडीन दी, इसने क्या किया, बीटा और गैमा रेज एमिट की, बीटा और गैमा रेज, तो वो जो थायराइड फॉलिकल्स थे वो डिस्ट्रॉय हो गए। ये सीन होता है यहाँ पे रेडियो एक्टिव आयोडीन का। अब रेडियो एक्टिव आयोडीन का क्या फ़ायदा है, आप आप मुझे बताएं। ना पेशेंट को मेडिकल ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा, ना पेशेंट को सर्जरी का खौफ होगा, ना पेशेंट को इतना लंबा ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा मेडिकल का। आसानी से बस उसको कहो ये खा लो गोली, वो खाएगा, रेडियो एक्टिव आयोडीन उसके थायराइड में चलेगा, वहाँ पे जाके रेडिएशन एमिट करेंगे और थायराइड फॉलिकल तो मार देंगे, तो थायरोटॉक्सिकोसिस ख़त्म हो जाएगी। आसान काम है ना। चलो ये फ़ायदा तो हो गया, लेकिन डिसएडवांटेजेस क्या हैं, बाद में जाके हाइपोथायरॉयडिज्म कॉज कर सकता है। कॉन्ट्रा इंडिकेशन ये आपकी इंपॉर्टेंट है, किन पेशेंट्स में हमने रेडियो एक्टिव आयोडीन नहीं देनी, ठीक है। ऑब्वियसली प्रेग्नेंट फीमेल्स हैं, उनके बेबी को ख़तरा हो सकता है, तो उनको रेडियो एक्टिविटी वाली चीज़ें देनी ही नहीं है। ये ब्रेस्ट फीडिंग फीमेल है, उनके अंदर नहीं देंगे। इसके अलावा यंग पेशेंट्स हैं, उनके अंदर नहीं देंगे क्योंकि रेडियो एक्टिविटी है, वो उनको डैमेज करेंगे, उनकी इनफर्टिलिटी कॉज कर सकते हैं। और ग्रेव्स में नहीं देना क्योंकि रेडिएशन जो हैं वो आई डैमेज करती हैं, you know that. तो ग्रेव्स जो हैं वो ऑलरेडी उसकी आंखों का मसला है, तो रेडियो एक्टिव आयोडीन हम दे देंगे तो वो तो और आंखों को डैमेज करेगा, ठीक है। तो choice of therapy depends on the age of the patient. जैसे मैंने आपको बताया कि यंग पेशेंट्स में आप नहीं प्रेफर करते क्या रेडियो एक्टिव आयोडीन, क्या प्रेफर करते हो, कौन सी थायरॉयडेक्टमी यंग पेशेंट्स में प्रेफर करते हो, टोटल, क्योंकि रिकरेंस हो सकती है, उनकी भी ज़िंदगी पड़ी हुई है। ग्लैंड, ग्लैंड के ऊपर डिपेंड करता है, डिफ्यूज़ है, नोड्यूलर है। Size and general condition of the patient पे डिपेंड करता है कि हमने उसको कौन सी थेरेपी देनी है। अब एक पेशेंट है डिफ्यूज़ गाइटर का, ठीक है, जिसका यूनिफॉर्मली लार्ज गाइड जो है ना ग्लैंड है और उसकी एज जो है फोर्टी फाइव ईयर से ज़्यादा है, तो हम उसको क्या देंगे, रेडियो एक्टिव आयोडीन, क्योंकि एज ज़्यादा है रेडियो आयोडीन दे सकते हैं और डिफ्यूज़ गोइटर है। लेकिन जो फोर्टी फाइव ईयर से छोटा है, मैंने बताया यंग पेशेंट में रेडियो एक्टिव आयोडीन नहीं देनी, तो सर्जरी करेंगे फर्स्ट ऑप्शन पे, ठीक है। अगर लार्ज गोइटर है, अगर स्मॉल गोइटर है तो फिर हम उनको जो है एंटी थायराइड ड्रग से ट्रीट कर सकते हैं ऑब्वियसली। और यंगर पेशेंट्स में हम तब रेडियो एक्टिव आयोडीन देंगे जब वो कहेंगे कि हाँ हमने हमारी फैमिली कंप्लीट है, हमें इनफर्टिलिटी का कोई खौफ नहीं है, आप जो मर्ज़ी करें, ठीक है, तो तब हम दे सकते हैं। अदरवाइज़ यंग पेशेंट में लार्ज गोइटर है तो सर्जरी, स्मॉल गोइटर है तो एंटी थायराइड ड्रग्स, और बड़े लोगों में ओल्ड एज में हम रेडियो एक्टिव आयोडीन दे देते हैं। ये किस केस में है, डिफ्यूज़ गोइटर में, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट से मैं फर्दर कंटिन्यू करवाती हूँ आपको।